तो गाइज विल्कम बैक टो और निव लोग तो गाइस कैसे हैं आप लोग यहां देखो मैं और कुनाल काम करें यह गाय मेरी पिछे गाय खा रही है यह और अभी घर पे हम लोग सफाई कर रहे थे यह देखो घहांस होगे रहे हैं यहां पर यह यह देशी अर्वी तो इसको निकाला अभी और इदर देखो चारों तरफ घहांस है यह पूरा वहां तक सफाई करना कर यहां पर काम होगा जीसी वी से पूरा यहां पर खुदाई करवा कि दिवाल करवानी है गाइस गाओं में आम हमें खरीदने पड़ते हैं सारे हमारे सारे यह हो गया है किसका कटहल पेड़ सुपी गया यह बला अन्या पेडा गाया हुआ है इस फूल एँद Penney है और देखो अभी सफाई कर रहे हैं काम चल रहे हां पिर नदी चल क्संकर्जी दिखाऊंगा तो चल रहे हैं भी नदी में नहाने के लिए और वहां पर नहाएंगे दर्सन करेंगे गोंती जी तो दिखाऊंगे महां के नजारे भी आप लोगों को और हमने गाईज हम तीन चार साल बाद आए हैं हमें पता चला है मंदीर और अच्छा बन गया जैसा भी हम आपको दिखा महाया हुआ है तो इक बार चल के दिखाता हूं आप लोगों को महादेयोजी के मंदीर तो बाइज अभी आ गया है नदी पे यह मचली पकड़ने वाले यहां घूम रहे और यह हैं गोंती में यह अनाल है साथ में और वहां तक दिखाऊंगे हमारे गाउं का मंदीर है यह इसका और यह भगवान कृष्ण का मंदिर है और यह भी नया बना है मा दुर्गा जी का मंदिर है मातारानी का तो जैमा अंदर देखो मा शेरावाली अंदर भी राज करें है कि मासेरावाली जदर संकर यह आप लोग जैकाराज सेरावाली जैमासेरावाली और यह अभी नया मंदिर बना है अल्फिलाल में और यह पीछे देख सकते हूं यह खेड है कि यह देखाते हैं लोग काम कर रहें खेटे धान और नती है उतरा के और यह भवान सियु संकर का मंदिर है और सामने राधारानिय और स्रीप्रिश्न भवान का मंदिर है यह देखो यह देख सकते हैं पर जिन लोगों ने जो पैसा दिया है गाउं के सभी लोगों का नाम लिखा हुआ है इधर देखो यहां तक यह मंदिर की जमीन है पुरे गाउं के लोगों के सायोग से मंदिर बना है यह तो गाइस यहां पर मानिता यह है कि बहुत टाइम पहले कुछ अब जादा टाइम होगा तो यहां पर खुदा ही चल रहा था तो यहां भगवान से संकर के हैं सिमलिंग निकला था तो उसी के जिए यहां पर पिर कहां के लोगों ने यह मंदिर बनवाया है मिलके और यह देख सकते हो मंदिर की चिका है जमीन है यह बर्गत का बहुत के काफी मेनत कर रहा है सुबघ निकल जाते है सामको आते हैं तो यह मंदिर भी नया बन वाया अभी फिर यह बंडरी करवा और यह देखो उदर हमारा घर है वहाँ पर और यह हमारे खेत है जो तो इसमें भी धान लगा हुआ था यह फसल वेकार होगे यहां पर भी यह देखो खेत में पूरा पानी भरा पड़ा यह भी हमारा फसल जो है यह खराब हो गया इधर यह फिल्ड था मैच खेलने के लिए यह भी खराब हो गया पानी भरा पड़ा चार तरफ अब वहां वो देखो हमारे घर है उदर आगे पीछे की साइड और इधर यह हमारे खेत हैं तो अभी हम लोग घर पे थे तो अब आप लोग देखिए हमारा गाओ जो है कितना सुंदर कितना प्यारा आज भी कितना देख रहे हो घर यहां पे कितनी दूर-दूर पे घर है एक एक घर और सांति का महोल है और सबकार अपना खेत है यह तर खेत हैं और इतनी अच्छी वियू है यह पर तो गाइस अब इस साम का टाइम है और तयार होगे भी चलरे मार्के घूंक आएंगे गां मैं देखो हम लोग ही घर खा है है मैं और तुनि चना बुट्टा खा रहा हैं गां में देखो नहीं कोती है